दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम कोई इंग्लिश में मैटर टाइप कर रहे होते हैं और हिंदी का भी मैटर साथ में होता है उसके अंदर। जैसे अपन कोई स्कूल के पेपर टाइप कर रहे हैं तो उसमें हिंदी के शब्द और इंग्लिश के शब्द दोनों साथ साथ आते हैं तो हमें बहुत दिक्कत आती है। हमें बार बार फ़ॉन्ट चेंज करना पड़ता है। अगर आपको इंग्लिश लिखना है तो इंग्लिश में लिखना पड़ेगा और हिंदी में लिखना है तो हिंदी में लिखना पड़ेगा। जैसे मैं यहाँ पे मैं कुछ मैटर लिख रहा हूँ, अगर मुझे एकदम ही यहाँ पे कुछ इंग्लिश में लिखना हो, होगा तो मुझे यहाँ पे फ़ॉन्ट में जाकर चेंज करना पड़ेगा। जैसे फ़ॉन्ट चेंज करेंगे तो यहाँ पे ये चेंज होगा, तो ये दिक्कत वाली बात है। जैसे अगर मुझे हिंदी में वापस लिखना है तो यहाँ पे वापस से हिंदी में चेंज करना पड़ेगा, तो ये बार बार करना पड़ता है। तो ये प्रॉब्लम से सॉल्यूशन कैसे प्राप्त करेंगे या ये इसका कोई शॉर्टकट कैसे बनाएंगे, आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि इनका शॉर्टकट बनाने के लिए आपको जाना पड़ेगा फाइल के अंदर, वहाँ पे ऑप्शन मिलेगा। ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद में आपको मिलेगा कस्टमाइज रिबन। कस्टमाइज रिबन में जाकर यहाँ पे आपको मिलेगा कीबोर्ड शॉर्टकट्स। ये कीबोर्ड शॉर्टकट आप किसी का भी शॉर्टकट बना सकते हैं। तो कस्टमाइज में क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको एक लिस्ट मिलेगी, कैटेगरी मिलेगी और यहाँ पे कमांड मिलेंगे। तो कैटेगरी के अंदर आपको फ़ॉन्ट ढूंढना है या कीबोर्ड से जैसे फ़ॉन्ट टाइप करेंगे तो ऐप टाइप करेंगे तो फ़ॉन्ट आ जाएंगे। इसमें जितने भी फ़ॉन्ट होंगे वो सब यहाँ पे आपको दिखने लग जाएंगे। अब मैं सबसे पहले इंग्लिश का शॉर्टकट बनाना चाहता हूँ, कैलिबरी फ़ॉन्ट नाम से आता है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे फ़ॉन्ट चुन लीजिए और यहाँ पे क्लिक करने के बाद में एक बार यहाँ क्लिक कर लीजिए और यहाँ पे मैं सी टाइप कर लेता हूँ तो कैलिबरी फ़ॉन्ट यहाँ पे दिख रहा है। यहाँ पे आपको शॉर्टकट यूज़ करना है। तो शॉर्टकट मैं यूज़ कर रहा हूँ कंट्रोल के साथ में नंबर नंबरिंग पैड के अंदर नंबर पैड में वन है ना। तो कंट्रोल के साथ में अगर आप नंबर पैड जो है वहाँ पे एक है, एक नंबर टाइप करोगे तो इंग्लिश वाला फ़ॉन्ट आ जाएगा। ये असाइन पे क्लिक करेंगे। इसी प्रकार अगर आपको हिंदी के लिए चाहिए तो हिंदी में फ़ॉन्ट यूज़ करते हैं कृतिदेव, कृतिदेव टाइप करते हैं, यहाँ कृतिदेव का फ़ॉन्ट दिखने लग जाएगा। जो भी फ़ॉन्ट आपको लेना हो वहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे शॉर्टकट बना लीजिए। कंट्रोल टू मैं शॉर्टकट ले लेता हूँ वन इंग्लिश के लिए और हिंदी के लिए टू। असाइन पे क्लिक करते हैं और क्लोज कर लेते हैं। तो दोनों के शॉर्टकट यहाँ पे आपको मिल जाएगा, बन जाएगा। क्लोज करते हैं, इसको ओके करते हैं और हो गया अपना काम। अब जब भी आप टाइप करोगे, जैसे मुझे अगर ये लाइन लिखनी है, अभी जैसे टाइप हो रहा है हिंदी में, जैसे मैं यहाँ लिखता हूँ NAVKAR computer, तो ये हिंदी में टाइप हो रहा है NAVKAR computer, है ना। अगर मुझे इंग्लिश में बनाना है तो मैं कीबोर्ड से कंट्रोल वन टाइप करूँगा तो ऊपर आप देख सकते हैं फ़ॉन्ट चेंज हो गया है। तो यहाँ पे आप जैसे लिखोगे तो हिंदी का इंग्लिश में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी इंग्लिश में टाइप होगा। तो NAVKAR computer center मैंने लिख दिया। अगर मुझे बालोतरा हिंदी में लिखना है तो मैं कंट्रोल के साथ में टू बटन दबाऊंगा तो यहाँ पे हिंदी ऑटोमेटिक हो गया और यहाँ पे आप आराम से टाइप कर सकते हैं। जैसे मैंने ये टाइप कर लिया बालोतरा। तो आपको कुछ भी फ़ॉन्ट चेंज करने की ज़रूरत नहीं होगी, आपको केवल वन और टू बटन टाइप करेंगे तो हिंदी हो जाएगी, इंग्लिश वन से हो जाएगी और टू से हिंदी हो जाएगी।
तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक हमारे चैनल NAVKAR computer को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।